नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे भारतीय रोजगार चैनल में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों एक न्यू वैकेंसी आई है, एसएससी ने लॉन्च किया है एमटीएस एंड हवलदार का। तो recruitment आ चुकी है, जितने भी टेंथ पास हैं वो यहाँ पे एलिजिबल हैं और वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए फुल डिटेल हम आपको शेयर करते हैं, तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा वीडियो को और कोशिश करिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए और लोगों को शेयर ज़रूर करिए दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों अगर कोई डाउट रहेगा कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप वहाँ कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ SSC MTS and Havaldar 2024 online form है और ये 27/6/2024 को पोस्टेड किया गया है ऑफिशियल वेबसाइट पे। 8326 पोस्ट है यहाँ पे। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी का फुल Form है, ठीक है। ये जो वैकेंसी है वो नॉन टेक्निकल है और हवलदार में आप देख पा रहे होंगे सीबीआईसी एंड सीबीएन सेक्शन होते हैं, वहाँ पे आपका पोस्टिंग होने वाला है। यहाँ पे जो फीस रखी गई है वो हंड्रेड रुपीज़ है और बाकी जितने भी कैंडिडेट हैं उनके लिए नील है। ओबीसी और जनरल वालों के लिए हंड्रेड रुपीज़ है बस। बाकी female, S C, S T, P W D, E S M इनका नील है। पेमेंट आपको ऑनलाइन ही करना है। Starting date to apply online जो रहेगा वो सत्ताईस छः से शुरू हो चुका है, जिसका लास्ट डेट अगले महीने इकतीस जुलाई तक है और आ, इसका जो फीस पेमेंट होना है वो एक अगस्त तक होगा। Date of window for application form correction and online payment of correction charges. देखिए अगर आपसे कोई मिस्टेक हो जाता है Form फिलिंग में तो विंडो ओपन होगा करेक्शन के लिए 16 अगस्त से लेकर 17 अगस्त के बीच में। Schedule of computer based examination October November 2024 में होने वाला है। और Age क्राइटेरिया यहाँ पे अगर आप अप्लाई करते हो तो 18 से 25 साल के बीच में आपका Age होना चाहिए। हवलदार के लिए 18 से 27 साल के बीच में आपका Age होना चाहिए। 1999 से 2006 के बीच जिनका जन्म हुआ है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सिमिलर उन्नीस सौ संतानवे से 2006 जिनका जन्म डेट है वो यहाँ हवलदार के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, अगर आपके पास कोई कैटेगरीज सर्टिफिकेट है या एक सर्विस में एक सर्विसमैन आप हैं तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और आपका Age क्राइटेरिया भी आपको Age में छूट मिल जाएगा, जैसे पाँच साल से लेके दस साल तक का। अब यहाँ पे कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, तो सिंपल है दोस्तों, दसवीं पास होना चाहिए कोई भी यूनिवर्सिटी से या कोई भी बोर्ड से।
अब आपको यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है, एग्ज़ाम पैटर्न कैसे आता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्या होगी, सिलेबस क्या होगा, नोटिफिकेशन, ये हर चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ सिंपल नोटिफिकेशन को क्लिक कर लीजिए, आपको नोटिफिकेशन में पूरी चीज़ें मिल जाएंगी। उसके बाद एलिजिबिलिटी तो मैंने बता दिया, दसवीं पास। सिलेक्शन प्रोसेस मैं बता देता हूँ, रिटन एग्ज़ाम होगा दोस्तों, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा। और उसके बाद सिलेबस आप यहाँ से देख लेंगे, नॉर्मल रहता है सिलेबस, एप्टीट्यूड, रीजनिंग, इंग्लिश और आपका जनरल नॉलेज। इसमें कोई बहुत ज़्यादा नहीं रहता है, सिंपल रहता है। जैसे ये आप देख पा रहे होंगे, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा जिसमें एप्टीट्यूड होगा, रीजनिंग होंगे, जनरल अवेयरनेस होंगे और इंग्लिश होगा, और कोई भी सेक्शन यहाँ पे नहीं है, ठीक है। हवलदार के लिए एक सेक्शन रहेगा physical test C B I C and C B N के लिए, ठीक है। और आपको नोटिफिकेशन देखना रहेगा, यहीं से आप क्लिक कर सकते हो। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा। अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए क्लिक here पे बटन दबाइएगा और ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाएगा, ठीक है। हम नोटिफिकेशन और इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर रहे हैं, आप देख लीजिएगा। और आपको अगर कहीं भी प्रॉब्लम आ रही है लॉगिन करने में, रजिस्ट्रेशन करने में, तो हमें शेयर ज़रूर करिएगा, हम रजिस्टर करके भी बता देंगे। यहाँ आप देखिएगा, यहाँ रजिस्टर नाउ का, अगर आप नए कैंडिडेट हैं तो रजिस्टर नाउ को क्लिक करिएगा और यहाँ आपको सिंपल रजिस्ट्रेशन करना है। फोर स्टेज रहेंगे, पहला personal details, password creation, additional details and declaration. Continue button को क्लिक करेंगे तो पर्सनल डिटेल्स आ जाएंगे। आप पर्सनल डिटेल्स पे क्या क्या मांग रहा है वो बता देता हूँ, जैसे Aadhaar card verification, Aadhaar card number, identity card number, candidate name, आपका कुछ अगर आपने चेंज किया है नाम वगैरह तो, या gender verification, gender, date of birth, father name, mother name, आपका दसवीं मार्कशीट कौन से यूनिवर्सिटी या बोर्ड से हुआ वो, फिर roll number, year of passing, highest level of education, इतना आपको फिलअप करके नेक्स्ट कर देना है, सिंपल, ठीक है। तो अभी ये नेक्स्ट नहीं होगा जब तक ये पूरी चीज़ें फिलअप नहीं होंगी। उसके बाद पर्सनल क्रिएशन आपको फिलअप करना है, एडिशनल डिटेल्स जिसमें आपको नेशनलिटी, एड्रेस, एजुकेशन डिटेल्स यहाँ पे डालना है। फिर डिक्लेरेशन यहाँ पे फाइनल आपका रहेगा। फिर उसके बाद फीस पेमेंट वगैरह आपको अप्लाई कर देना, फीस जो है वहाँ पेड करना है और कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये थोड़ा सा नोटिफिकेशन भी आप देख लीजिए, नोटिफिकेशंस आपको पूरी तरीके से देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे एमटीएस के लिए चार हज़ार आठ सौ सतासी पोस्ट है, हवलदार के लिए तीन हज़ार चार सौ उनचालीस पोस्ट है। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हाँ, जैसे एस सी एस टी पाँच साल के लिए छूट मिलेगा, ओ बी सी वालों के लिए तीन साल का छूट है, और पी डब्ल्यू बी डी के लिए दस साल, तेरह साल, पंद्रह साल, ठीक है, और एक्स सर्विसमैन का तीन साल। अब डिपेंड करता है एक्स सर्विसमैन, डाइवोर्स, वुमेन, बहुत सारे लोगों के लिए आप देख लेंगे आप कौन से कैटेगरी में आते हैं, फिर उसके हिसाब से आप यहाँ पे अप्लाई कर लीजिएगा दोस्तों। बाकी सिलेक्शन प्रोसेस बता दिया मैंने, एजुकेशन Qualification क्या रिक्वायरमेंट है वो भी बता दिया मैंने, और कब कब अप्लाई करना है, लास्ट डेट जो है वो इकतीस जुलाई को रहेगा, मतलब जुलाई आई थिंक इकतीस ही था, ओके हाँ इकतीस जुलाई को ही लास्ट डेट है। और जोन वाइज अप्लाई कर लीजिएगा, जिस जोन में अप्लाई कर रहे हैं कहाँ उसके हिसाब से आपको सेंटर मिलेगा, आप सेंटर भी यहाँ पे चेक कर लेंगे। फिर इसके बाद स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आप देख पा रहे होंगे, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, दो सेक्शन में होंगे। पहला आपका मैथमेटिक्स, एप्टीट्यूड और reasoning, general awareness, English language. Total आपके जो क्वेश्चन है नाइन्टी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, और क्वेश्चन के हिसाब से मार्क्स भी यहाँ पे दिए हुए हैं। जैसे एप्टीट्यूड और रीजनिंग में तीन मार्क्स के होंगे एक एक क्वेश्चन, और, और इधर जो है ये भी तीन मार्क्स के होंगे, ठीक है, एक एक क्वेश्चन। तो ये सिंपल है दोस्तों। फिजिकल में आपको 1600 मीटर का रनिंग होगा, आप देख लीजिएगा, वन किलोमीटर इन फीमेल के लिए और 1600 मीटर मेल कैंडिडेट के लिए पंद्रह मिनट के अंदर में। हाइट, वेट, चेस्ट ये सब दिया हुआ है, आप इसको चेक करके ही यहाँ पे अप्लाई करिएगा। अगर आप एलिजिबल हैं तभी अप्लाई करिएगा। तो आई होप आप लोगों को जानकारी समझ आ गई होगी दोस्तों। अगर कहीं भी कुछ और डाउट्स होंगे तो बिल्कुल शेयर करिएगा। मैं यहाँ पे आपको नेक्स्ट टाइम कट ऑफ भी शेयर करने जा रहा हूँ दोस्तों कि लास्ट टाइम एसएससी का कट ऑफ कितना गया था, जिसके हिसाब से आपको तैयारी करने में आसानी होगी। देखिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी दिया है, सिंपल रजिस्टर करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए मैंने फोर स्टेज आपको वहाँ पे बताया था। फोर स्टेज करने के बाद कंटिन्यू दबाना है और यहाँ पे पूरा आपका जो बेसिक डिटेल था वो डालना है। फिर रजिस्ट्रेशन डिटेल्स में एड्रेस वगैरह ये फिलअप करना है, आपका ये रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में आपको लॉगिन करके लॉगिन करना है, पासवर्ड क्रिएट कर लेना है यहाँ पे। और उसके बाद देखिए पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट हुआ, ओल्ड पासवर्ड और ये कंफर्मेशन, ये सब चीज़ें, सिक्योरिटी क्वेश्चंस वगैरह मांगेंगे, आप डाल लीजिएगा। कुछ इजी वाला डालिएगा, ज़्यादा टफ मत डालिएगा। फिर उसके बाद आगे हम आते हैं एडिशनल डिटेल्स पेज। यहाँ पे एड्रेस वगैरह आप देख पा रहे होंगे, कुछ इस तरीके से ओपन होगा, परमानेंट एड्रेस, इन प्रेजेंट एड्रेस, फिर डिक्लेरेशन इस तरीके से आपको फिल करना है।
फिर सिंपल है, पार्ट टू में आपको उस क्वेश्चन, उस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए आपको क्लिक करना है और पेमेंट करना है और फाइनलाइज, फाइनल आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो I hope आप लोग को समझ आ गया होगा दोस्तों। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट्स होते हैं तो बिल्कुल हमें शेयर करिएगा, हम यहाँ पे आपकी हेल्प कर देंगे। Thank you.